Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो यहाँ पे VISION IAS की PT 365 जो कि culture की है उसे कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपके लिए इसका पार्ट 9 प्रेजेंट करने जा रही हूँ। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। शुरुआत करेंगे पहले टॉपिक से। टॉपिक कहता है थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टियथ, तीन सौ पचासवीं जयंती रही है बाबा बंदा सिंह बहादुर जी की, और यही वजह है कि आ गया खबर में। तो मेन खबर क्या है? खबर कहती है कि प्रधानमंत्री ने रिसेंटली ट्रिब्यूट पे करा बाबा बंदा सिंह बहादुर जी को उनकी 350वीं जयंती पे। तो आप तो कहेंगे कि बाबा बंदा सिंह बहादुर जी कौन थे? देखिए, ये 1670 से लेके 1716 तक रहे हैं। एक्चुअली में ये जो थे ये एक सिख वॉरियर थे, सिख वॉरियर थे। और मालूम है क्यों जाने जाते हैं? ये जाने जाते हैं क्योंकि इन्होंने मुगलों से बहुत स्ट्रगल किया था, बहुत जो है जूझा था, लड़ाई करी थी, है ना। जब अर्ली एटीन सेंचुरी की बात है ये, जब ये मिल चुके थे श्री गुरु गोबिंद सिंह जी से, उसके बाद इन्होंने काफ़ी स्ट्रगल करा। He was also called Laxman Das, इनको लक्ष्मण दास भी बोला जाता था, या लक्ष्मण देव या माधो दास, है ना, ये सब नाम से इनको पुकारा जाता था। और इनका जन्म जो है मिन्हास राजपूत फैमिली में हुआ था। उसके साथ इन्होंने और भी चीज़ें करी, जैसे इन्होंने मोनेस्ट्री बनाई नांदेड़ में। अब नांदेड़ आप जानते हैं ना, आज का प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में है और रिवर गोदावरी के बैंक में पड़ता है। यहाँ पे 1708 में ये यहाँ पहुँचे और यहाँ पे गुरु गोबिंद सिंह जी के बन गए शिष्य। और यहीं पे ही गुरु गोबिंद सिंह जी ने इनको एक नया नाम दिया, नाम दिया बंदा बहादुर। तो ये कुछ कहानी थी। After the fortress town of Gurdas Nangal fell to the Mughals in 1715, अब हुआ क्या कि जो फोर्ट्रेस टाउन था गुरदास नंगल का, ये जब मुगलों के हाथ में चला गया 1715 में, तो बाबा बंदा सिंह को पकड़ लिया गया, कैप्चर कर लिया गया और इनको पकड़ के लेके आ गए ये सारे के सारे दिल्ली। कहाँ लेके आ गए? दिल्ली लेकर आ गए ये इनको मुगल्स। और यहाँ पे इनको बहुत टॉर्चर करा गया जब तक ये मर नहीं गए 1716 में। ये बात पता है किसके राज की है? ये बात है मोहम्मद फर्रुख सियार के टाइम की। तो आप कहेंगे कि मैम इन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किए हैं? देखिए, बहुत कुछ इन्होंने करा। इन्हें जाना जाता है क्योंकि इन्होंने ज़मींदारी सिस्टम को अबॉलिश करवाया था, साथ में प्रॉपर्टी राइट्स दिए थे एक्चुअल टिलर्स को लैंड के। पहले क्या था भैया, ठीक है, हाँ, ज़मींदार है, वही बेचारा काम कर रहा है उसकी, उसकी ज़मीन पे और दिन रात काम करता है किसान और पैसा ले जाता है ज़मींदार। तो ये इन्होंने ख़त्म करवाया था, इसलिए जाना जाता है। इन्होंने गुरु नानक देव जी के नाम पे जो है कॉइन भी मिंट करवाए थे, गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पे भी कॉइन मिंट करवाए थे और ऑर्डर्स वगैरह भी इशू कराए थे अंडर हिज सील। नेम जो मुखलिसगढ़ का है हरियाणा के अंदर, वो लोहगढ़ मतलब फोर्ट ऑफ स्टील, लोहागढ़ जानते हैं ना, तो इसे लोहगढ़ वही चीज़ है, ठीक है। तो फोर्ट ऑफ स्टील इस पे नाम पे बदल दिया गया था और यही कैपिटल बनी फर्स्ट सिख स्टेट जो बनी थी, and it became the first Sikh state. अब बात आती है कि बंदा जो सिंह बहादुर जी थे, बाबा बंदा सिंह बहादुर जी थे, इनके साथ साथ और कौन-कौन लोग थे अगर हम सोचें तो कंटेम्प्रेरीज इनके एक तो गुरु गोविंद सिंह जी थे, ये भी 1666 से लेके 1708 तक के लिए रहे हैं। ये 10वें सिख गुरु हैं, मतलब टेंथ सिख गुरु हैं, और इन्होंने ये सिखों को मार्शियल रेस में कन्वर्ट किया था, है ना। इन्होंने खालसा जो है ना, प्योर पंथ, मतलब ये आपका खालसा पंथ, इन्होंने ही इस्टेब्लिश करा था। याद रखिए गुरु गोविंद सिंह जी का नाम। उसके बाद शाह आलम जी की बात है, शाह आलम भी इसी के टाइम के ही, इन्हीं के टाइम के ही थे, 1643 से लेकर 1712 तक के बीच के रहे थे ये, और ये सेवेंथ मुगल एम्परर थे और औरंगजेब के बेटे थे। इनका नाम तो आखिरी तक हम लोगों ने सुना ही है मॉडर्न हिस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा बार। तो ये कुछ इनकी हमने कहानी आपको सुनाई, बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पे बात करते हैं पुरंदार दास की, ठीक है, पुरंदार दास। अब इनकी बात अगर हम करें तो न्यूज़ में क्यों रहा पहले ये समझिए। तो बात क्या है, ये जो कर्नाटका की सरकार है ये यहाँ पे कमेंस करेगी फील्ड रिसर्च केशवपुर के अंदर, कर्नाटका के अंदर, ताकि जो मिस्ट्री है ना बर्थ प्लेस को लेके पुरंदार दासा की, इसे सॉल्व करा जा सके। पता नहीं है कहाँ पैदा हुए थे। और इंडियन क्लासिकल म्यूजिक ये मेनली डिवाइड है दो पार्ट में। तो दो वो पार्ट कौन से हैं जिसमें इंडियन क्लासिकल म्यूजिक डिवाइडेड है? एक तो है हिंदुस्तानी म्यूजिक, एक है कर्नाटिक म्यूजिक, जो कि हम लोगों ने नितिन सिंघानिया में पढ़ा ही है पूरा पूरा। अब हिंदुस्तानी म्यूजिक की बात करें तो ये वैदिक ट्रेडिशन से इसकी जड़ें हैं पूरी, है ना। यहाँ पे साम वेद के जो है हाइमन्स हो गए या सैक्रेड टेक्स्ट पढ़े जाते हैं, ये सब गाए जाते हैं, है ना। पढ़ने की बजाय ये गाए जाते हैं, चैंटेड के बजाय ये सिंग करे जाते हैं, गाए जाते हैं। और वही जगह अगर हम कार्नेटिक म्यूजिक की बात करें तो ये भक्ति मूवमेंट के टाइम पे डेवलप हुई थी। अब वही जगह हिंदुस्तानी म्यूजिक जो है ये राग बेस्ड है, लेकिन कार्नेटिक म्यूजिक ये कृति बेस्ड है। हिंदुस्तानी म्यूजिक में क्या होता है, इसमें अंदर फीचर्स हैं कई सारे टर्को पर्शियन म्यूजिकल एलिमेंट्स के, लेकिन कार्नेटिक म्यूजिक में कोई भी टर्को पर्शियन इन्फ्लुएंस देखने को नहीं मिलती। हिंदुस्तानी की बात करें तो बंदिश ऑफ टाइम, यहाँ पे बंदिश है, वक्त की बंदिश है, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बंदिश नहीं है। हिंदुस्तानी में एक से ज़्यादा स्टाइल है गाना गाने की, जिसे हम लोग घराना बोलते हैं। अलग-अलग घराना के बारे में हमने पूरा कुछ नितिन सिंघानिया जी की किताब में पढ़ा है। और कर्नाटिक म्यूजिक में अगर बोलें तो इनको it is written to be sung in a specific way, एक तरीके से ही इसको गाया जाता है, समझ रहे हैं।
और यहाँ पे अगर हम हिंदुस्तानी की बात करें तो इसमें तबला, सारंगी, सितार, संतूर, क्लैरियनेट, वायलिन, फ्लूट सबका यूज़ करते हैं। वही जगह कार्नेटिक अब आप समझ ही गए होंगे कि इसमें वीणा, मृदंगम, मैंडोलिन और जला तर, तरंगम, वायलिन और फ्लूट इनका यूज़ करते हैं। तो ये कुछ दो खूबसूरती है। खैर बैक टू टॉपिक आते हैं जो पुरंदर जी की बात हम कर रहे थे, इनके बारे में थोड़ा और समझें। तो ये अभी तक तो ये माना जा रहा था कि पुरंदर दास का जन्म पुरंधारगढ़ जो कि पुणे के पास है महाराष्ट्र में, वहाँ पे हुआ था। हालांकि अभी क्या हुआ कि एक कर्नाटका की सरकार ने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई और उस कमेटी ने कहा कि यहाँ पे हमें इतने एविडेंस मिले हैं दिखाने के लिए, सजेस्ट करने के लिए कि केशवपुरा इनकी बर्थ प्लेस है। और ये कहा कि केशवपुरा में आप और ज़्यादा रिसर्च करो कि मुझे लगता है भाई केशवपुरा में इनका जन्म हुआ था। तो आप कहेंगे कि इनकी बर्थ प्लेस के बारे में इतना ज़्यादा, तो कौन है ये, थोड़ा सा इनके बारे में बताइए। देखिए पुरंदर दास 1484 से लेके 1564 तक के लिए रहे। ये एक सेंट थे, पोएट थे, सिंगर थे विजयनगर एम्पायर के टाइम पे। ये शिष्य थे व्यास तीर्थ के, राजगुरु जो थे ना विजयनगर एम्पायर के, ये उनके डिस्पाइल थे। और ये जो हरिदास ट्रेडिशन है ना, हरिदास ट्रेडिशन क्या है, म्यूजिक लिटरेरी ट्रेडिशन जिसे फॉलो करा जाता है बाय वैष्णवेट्स के द्वारा। तो इसकी शुरुआत से पहले पुरंदार पुरंदर दास जो हैं वो काफ़ी जाने माने पैसे वाले रिच अमीर व्यापारी थे, मर्चेंट थे, and was called Srinivas Nayak. इनको श्रीनिवास नायक बोलते थे उस समय, नायका, नायका ऐसे बोलेंगे। He is regarded as Pitamah of Carnatic music. इनको पितामह भी कहते हैं कार्नेटिक म्यूजिक का, है पितामह भी कहते हैं कार्नेटिक म्यूजिक का। इन्होंने पूरा जो मेथड है ना कार्नेटिक म्यूजिक को पढ़ाने का, उसे पूरा सिस्टमाइज करा और आज तक इसको इनके बनाए हुए प्रॉपर सिस्टम को आज भी यूज़ करा जाता है। इन्होंने राग को इंट्रोड्यूस करा, माय मल्लावा गौला, ये बेसिक स्केल थी म्यूजिक इंस्ट्रक्शन की, तो इनको इसको भी इन्होंने इंट्रोड्यूस करा। और under the pen name Purandara Vittala इन्होंने लिखे करीब 4.7 लाख डिवोशनल सॉन्ग्स को लिखा सिंपल कन्नड़ में, जिसे कहा जाता है कीर्तन, कहते हैं ना कीर्तन, तो कीर्तन के नाम से इसे अब कहते हैं। जिसे मतलब लोकल इश्यूज, मतलब उस उसको लिया उठाया था इन्होंने, लोकल इश्यूज को, ट्रेडिशंस को साउथ इंडिया के, तो इन सबको उठाया था और तब इन्होंने जो है ये जो है डिवोशनल सॉन्ग्स वगैरह बनाए थे। अब इसके साथ यहाँ पे जो स्वामी हरिदास जी थे, जो टीचर थे फोरमोस्ट हिंदुस्तानी म्यूजिशियन तानसेन के, वो भी डिस्पाइल थे पुरंदर दास के, है ना। तो ये कुछ इनके बारे में हमने आपको बताया।
अब हम कुछ दूसरी पर्सनालिटीज़ जो न्यूज़ में रही उनके बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले नाम आता है लचित बोरफुकन का। कौन थे ये? ये कमांडर थे, पहले अहोम किंगडम हुआ करता था ना आसाम के अंदर, ये उसके कमांडर थे। माना जाता है भाई जो है इन्होंने बहुत बड़ी मुगल आर्मी को हराया था on the banks of river Brahmaputra, है ना। बैटल हुई थी सराय घाट की 1671 में, तो ये गुवाहाटी को बचाने के लिए इन्होंने मुगल को हराया था और इनको अपॉइंट करा गया था एज बोरफुकन, जो किंग थे चक चक्र ध्वज सिंघा, उनके द्वारा इनको बोर फुकन के तौर पे अपॉइंट किया गया था। बोर फुकन मालूम है क्या होता है? बोर फुकन जो है ये ऐसी पोजीशन है जिसमें दोनों ही, चाहे एग्जीक्यूटिव हो चाहे जुडिशियल पावर हो, दोनों ही पावर्स दी जाती हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं मलिक अंबर। तो इनको अगर हम बात करें तो ये अफ्रीकन स्लेव थे जिन्हें जो है टर्न हो गए थे वॉरियर के तौर पे, who founded city Aurangabad. Aurangabad जो है इन्होंने ही फाउंड करी है। देखिए जन्म तो इनका 1548 में हुआ, सदर्न इथियोपिया के खम्बाता रीजन में हुआ और माना जाता है कि ये ओरोमो ट्राइब से एसोसिएटेड हैं। कौन सी ट्राइब? ओरोमो ट्राइब। अब देखिए ऐसे कुछ आ, अगर हज़ारों जो दूसरे हबशी हैं उनमें से एक ये भी थे। हबशी जानू मालूम क्या होता है? हबशी एक ऐसा टर्म है जिसको यूज करा जाता है to refer to members of various ethnic communities from Abyssinian highlands. जो एथनिक कम्युनिटीज हैं अबाइसिनियन हाईलैंड्स की, उनमें से कुछ जो मेंबर्स हैं उनके लिए टर्म हबशी यूज़ करते हैं। और आप यूज़ करते होंगे घर में जो ज़्यादा खाना खाता है उसको, ठीक है। खैर इसे माना जाता है कि इन्हें भाई जो है उस समय हज़ारों लोगों को परचेज़ किया गया था, तो इनको भी परचेज़ किया गया था चंगेज़ खान के द्वारा जब जो है फेट जो है लाई गई थी, when fate brought him to the Deccan, तब इसमें ये डेक्कन आ गए थे। अब यहाँ पे बात करेंगे रहीम की, तो रहीम तो आप जानते हैं, कौन भूल सकता है इनको। ये वन ऑफ द नवरत्न थे, है ना, एक रिप्यूटेड मिलिट्री कमांडर थे और एक पोएट भी थे अकबर के दरबार में। नौ रत्न थे ना अकबर के दरबार में, तो इसमें से रहीम भी एक थे। इनको जाना जाता है एक प्रोपोनेंट ऑफ द सेकुलर, सारे ही मतलब एक तो समझ लो कि इनके अंदर हर culture की जो है वो सब कुछ इनके अंदर भरा हुआ था। इन्होंने मतलब ऐसा नहीं करा कि हम मुस्लिम हैं या हम ऐसे हैं या हम वैसे हैं। इन्होंने एक्सटेंसिवली ब्रज में लिखा, संस्कृत में लिखा, अरेबिक में लिखा, पर्शियन में लिखा। इवन इन्होंने ट्रांसलेट किया बाबर की जो ऑटोबायोग्राफी थी, बाबरनामा, बहुत फेमस है, आपको पता होगा, तो टर्किश से मतलब तुर्किश लैंग्वेज से इसे पर्शियन में भी इस, इन्होंने ही ट्रांसलेट करा। तो बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं, आज भी हम इनको जानते हैं। उसके बाद अब नेक्स्ट पर्सनालिटी, तो ये मॉडर्न इंडिया की बात होगी। अब जितनी जितनी हम बात करेंगे, अभी हमने एशियन और मिडवल की बात करी। तो नाम क्या है? नर्मदा शंकर दावे, नर्मद भी बोलते थे। 1833 से 1886 तक के लिए जिए ये। मामला ये है कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने ट्रिब्यूट इनको पे करी नर्मदा शंकर दावे जी को, इनकी वन एट्टी बर्थ एनिवर्सरी पे, ठीक है। और ये एक गुजराती पोएट थे, प्ले राइट थे और सोशल रिफॉर्मर थे, काफ़ी कुछ थे। माना जाता है कि ये भाई, माना क्या जाता है ये जो है मॉडर्न गुजराती लिटरेचर के फाउंडर माने जाते हैं। और इनकी मैगजीन का नाम ले तो उनकी मैगजीन का नाम है दंदियो। क्या नाम है? दंदियो। फिर बात आती है नेक्स्ट पर्सनैलिटी की, तो बहुत ही फेमस राम मनोहर लोहिया जी। कौन थे ये? ये सोशलिस्ट लीडर थे जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेजर रोल निभाया था इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में। इन्होंने अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन को भी सेटअप किया जिसका नाम था कांग्रेस रेडियो। ये कहाँ बनाया था इन्होंने? बॉम्बे में बनाया था और कैलकाटा में बनाया था ड्यूरिंग क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे। He was one of the founders of Congress Socialist Party. ये 1934 की बात है। इन्होंने अपने पीरियोडिकल को भी एडिट करा था जिसका नाम था कांग्रेस सोशलिस्ट। इन्होंने इंडिया का इन्वॉल्वमेंट वर्ल्ड वॉर टू में अपोज किया था। इन्होंने मना किया था कि इंडिया को वर्ल्ड वॉर टू में जो है वो <clears throat> इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। इन्होंने इन्होंने सजेस्ट करा कि इंटर कास्ट मैरिजेस होनी चाहिए और ये कंपलसरी कर दो, जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं उनके सर कंपलसरी कर दो और कम्युनिटी फेस्टिवल्स वगैरह हो, ताकि भाई यहाँ पे जो है ये जो कास्ट सिस्टम है ना, उस समय भाई कास्ट सिस्टम की बड़ी ही ज़्यादा मुसीबत थी, तो कास्ट सिस्टम को ख़त्म करा जा सके। फिर आते हैं गुरजदा अप्पा राव, 1862 से 1915 तक के लिए रहे ये। ये एक तेलुगु पोएट हैं, राइटर हैं, सोशल रिफॉर्मर थे। इन्होंने सपोर्ट में लिखा था कि जेंडर इक्वालिटी हो, आदमी औरत बराबर हो, कास्ट और कम्युनल प्रेजुडाइज के अगेंस्ट भी थे ये। इन्होंने कुछ काम भी करे थे, जैसे कि पहला है कन्या शुल्कम, दूसरा है देसमुन्नु प्रेमी चुमाना, एक है फिर कोंदू भट्टिया मनन मंद, फिर आता है आपका बिल्हा नियम, फिर आता है आपका पीढ़ा मसीडू, फिर आता है मी पेरिनी पेरीमिति, फिर आता है पुतादी बोमा पूर्णिमा। ठीक है, तो अगर इन केस मुझसे कोई पे भी प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हुई है तो I am really really sorry. आप पॉज करके यहाँ पे एक बार अपने हिसाब से भी देख सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट बात करेंगे कुशोक बकुला रिनपोच के बारे में। क्या है, देखिए जब ये प्रधानमंत्री हमारे पहुँचे नीमू लद्दाख के अंदर, तो प्रधानमंत्री ने फिर से जो लद्दाख के culture थे, जो लद्दाख का जो culture है उसे फिर से कहा कि भाई ये तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, है ना, बहुत खूबसूरत है। और एज वेल एज जो नोबल टीचिंग थी कुसुक बकुला रिम्पोचे की, उनको भी काफ़ी सराहा। तो अब ये कौन थे पहले समझिए, ये एक प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट मॉन्क थे, स्टेट्समैन और इंटरनेशनल डिप्लोमेट थे, ऑफन जिनको आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न लद्दाख भी बोला जाता है। तो याद रखिएगा, इनको ही बोलते हैं आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न लद्दाख। इन्होंने एक डिटेल केस बनाया for Ladakh to remain a part of India following an attack by tribal raiders from Pakistan and talk of UN backed plebiscite. अभी पता है ना आपको कि भाई इतना जो आए थे पाकिस्तान ने काफ़ी कोशिश की थी, रेड करने की काफ़ी कोशिश की थी, तो उन्होंने एक प्रॉपर ही डिटेल केस बनाया था लद्दाख के लिए कि इंडिया में ही रहेगा लद्दाख। अब जो नीमू है ना, जहाँ प्रधानमंत्री जी गए हैं, तो नीमू जो है वो सराउंडेड है बाय ज़ंस्कार रेंज और ये रिवर इंदस के बैंक पे लोकेटेड है। नेक्स्ट बात करें तो महात्मा अय्यन काली 1863 से लेकर 1941 तक के लिए सोशल रिफॉर्मर थे त्रावनकोर ब्रिटिश इंडिया जो आज का केरला है वहाँ के। ये अनटचेबल पुलाया कास्ट से बिलोंग करते हैं। इन्होंने बहुत भेदभाव देखा, बहुत अनटचेबल थे तो बहुत ही देखा। इन्होंने साधु जन परिपालना संगम को इस्टेब्लिश करा और जो एसोसिएशन है ना जिससे गरीबों को प्रोटेक्शन मिले, ये उसके लिए एसोसिएशन थी। नाम क्या था? साधु जन परिपालना संगम। तो इसको इन्होंने फाउंड करा, इसने फंड्स वगैरह रेस करे और अपने खुद के स्कूल्स भी बनवाए, शुरुआत करी मतलब। ये मेंबर भी बने असेंबली ऑफ ट्रावनकोर के, जिसे श्री मूलम पॉपुलर असेंबली या फिर आपका प्रजा सभा कहते हैं। फिर आते हैं आपके जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज के बारे में। तो भाई इनके बारे में थोड़ा समझते हैं, इनकी कौन है। तो रिसेंटली हुआ क्या है, मामला क्या हुआ कि 151 मतलब एक सौ इक्यावनवीं जो बर्थ एनिवर्सरी थी जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी की, महाराज जी की, ये सेलिब्रेट करी गई। पर प्रधानमंत्री ने इनकी स्टैचू ऑफ पीस जो है, है ना, बर्थ एनिवर्सरी जो कि सुरेश्वर जी महाराज की हुई पाली राजस्थान के अंदर, वो इन्होंने मूर्ति का भी उद्घाटन किया। अब जो ये श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज जी थे 1870 से 1954 तक के लिए ये एक जैन सेंट थे, जैन सेंट थे। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया था कि वो ऐसा जो लॉर्ड महावीरा का मैसेज है उसे सब तक फैला पाए, समझ रहे हैं। एक जैन सेंट थे, इतना आपको याद होना चाहिए। अब इन्होंने काम किया था कि भाई कैसे जनता का भला हो सके, कैसे एजुकेशन जो है सबको दी जा सके, फैलाई जा सके, कैसे सोशल इविल्स का ख़त्म किया जा सके। तो काफ़ी उन्होंने काम किया था। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करा फ्रीडम मूवमेंट को भी और स्वदेशी जो कॉज था उसको भी काफ़ी ज़्यादा इन्होंने सपोर्ट किया। फिर बात आती है यहाँ पे श्री विश्वनाथ सत्यनारायण जी के बारे में। क्या थे? तेलुगु राइटर थे, जिनके काम ये poetry, novel, drama, short stories, speeches सब लिखा। और, और आपको मालूम है 1971 में इनको अवार्ड मिला था, अवार्ड मिला था ज्ञानपीठ अवार्ड। और किस लिए मिला था मालूम है? इनकी किताब के लिए। किताब का नाम था रामायण कल्पवृक्षम, ठीक है, ये किताब का नाम था। अब ये ऐसे पहले तेलुगु राइटर थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था। मालूम है ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जाता है भारतीय ज्ञानपीठ, एक लिटरेरी या रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा, और ऐसे ऑथर को दिया जाता है इसने एकदम बढ़िया, एकदम आउटस्टैंडिंग लिटरेचर लिखा हो।
इनका यहाँ पे जो वेवी पदागलू जो है वो भी ट्रांसलेट करी गई थी हिंदी में एक by former prime minister P V Narasimha Rao के द्वारा एज, एज सहस रपान के तौर नाम पे। कुछ इनकी पोएम्स और नॉवेल्स वगैरह को भी इंग्लिश में भी, हिंदी में, तमिल, मलयालम, उर्दू, संस्कृत में भी ट्रांसलेट किया गया है। उसके बाद पंडित जसराज जी की बात करें तो ये one of the prominent Indian classical vocalist थे, जाने माने। इनको जो मेवाती घराना है ना उससे एसोसिएट करते हैं। और जो मेवाती घराना है ये एक ख्याल based Hindustani classical music family hood है, मतलब घराना है जिसे लेट नाइनटीन नाइनटीथ, नाइनटीन्थ सेंचुरी में, अ, फाउंड किया गया था, 19वीं शताब्दी में, ठीक है। अब जो ये मेवाती घराना है इसने अपना नाम कहाँ से लिया? नाम लिया था मेवाड़ रीजन से, जो कि राजस्थान का है, जहाँ से मतलब इ-, इसके जो, इसको जिसने, अ, फाउंड किया है इस घराने को, उसके जो मेन फाउंडर्स हैं वो निकले हैं। पंडित जसराज को पद्म विभूषण से सराहा गया, इस अवार्ड को दिया गया, and was also a master of Haveli sangeet. ये हवेली संगीत के भी मास्टर थे। उसके बाद बात करेंगे फ्लोरेंस नाइटिंगेल की। तो मामला ये रहा कि 200 मतलब 200वीं बर्थ एनिवर्सरी फ्लोरेंस नाइटिंगेल की, अ, मनाई गई। और ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल मालूम है कौन थी? ये फाउंडर थी मॉडर्न नर्सिंग की। मॉडर्न नर्सिंग की फाउंडर मानी जाती हैं ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल। अब कब से कब तक रही? 1820 से लेकर 1910 तक रही। इनको लेडी विद the lamp के नाम से भी जानते हैं। ये एक ब्रिटिश नर्स थी, सोशल रिफॉर्मर थी, एक स्टैटिस्टिशियन थी, है ना, और काफ़ी ज़्यादा जानी जाती हैं as the founder of modern nursing. किस नाम से? फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग के नाम से ज़्यादा जानी जाती हैं। इन्होंने सेंट थॉमस हॉस्पिटल को एस्टैब्लिश करा लंदन के अंदर। नाइटिंगेल ट्रेनिंग स्कूल को भी नर्सेस के लिए इन्होंने एस्टैब्लिश करा 1860 में। She is credited with being the first healthcare professional to use data to show that infections control improve health outcomes. ये ऐसी पहली थी बंदी जिन्होंने यहाँ पे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के अंदर ये ऐसी पहली थी जिन्होंने डेटा का यूज़ करा ये दिखाने के लिए कि इन्फेक्शन के जो, अ, कंट्रोल है इससे क्या होता है कि यहाँ पे हेल्थ आउटकम और बढ़िया निकल के आते हैं, है ना। तो ये कुछ इन्होंने बताया। और, अ, through her career, uh, she stress on practice of hand washing that is relevant as ever today. तो आज तो आपको बहुत याद आ रही होगी इस चीज़ की कोविड नाइन्टीन में कि इन्होंने अपने पूरे करियर के टाइम पे कहा कि हाथ धोते रहो, हाथ धोते रहो, हाथ धोते रहो, समझ रहे हैं। तो हाथ तो खैर अब हम लोग हर चीज़ से धो रहे हैं जब तक कोविड है।
ये काफ़ी इंस्ट्रूमेंटल थी सेटअप करने के लिए ट्रेडिंग मिडवाइफ्स के लिए। मिडवाइफ्स जानते हैं क्या होते हैं? ऐसे इंसान जिसे ट्रेन करते हैं कि दूसरी औरत अगर डिलीवर कर रही है तो उसमें वो मदद कर सके उसकी डिलीवरी के टाइम पे, है ना, to give birth to a baby. तो ऐसा कुछ होता है, इस तरह से ट्रेनिंग इनको दी जाती है। साथ में nurses in work house infirmaries, मतलब जो पुअर हाउसेस होते हैं वहाँ पे। ऐसी पैसी, ऐसी, ऐसी पहली औरत थी जिनको अवार्ड किया गया था ऑर्डर ऑफ मेरिट 1907 में। इंटरनेशनल नर्सेस डे ये जो हर साल होता है ना 12 मई को, ये इनकी बर्थ को ही कॉमेमोरेट करने के लिए ही मनाते हैं, आपको मालूम है बात। इंपॉर्टेंट रोल जो नर्सेस का है हेल्थ केयर में, इसको सेलिब्रेट करते हैं, इन्हीं की वजह से ही है ये। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन मतलब डब्ल्यू एच ओ ने डेजिग्नेट करा है 2020 को as the international year of the nurse and the midwife. ये, ये भाई ऑनर करने के लिए, क्योंकि इनकी भाई टू हंड्रेड एनिवर्सरी है ना, फ्लोरेंस नाइटिंगेल की बर्थ की बर्थ एनिवर्सरी है, तो इसको ऑनर करने के लिए इन्होंने ऐसा कहा है डब्ल्यू एच ओ ने। उसके बाद नेक्स्ट और आखिरी बात आती है नाना जी देशमुख के बारे में। तो चंदिकादास अमृतराव देशमुख, इनको नाना जी देशमुख के नाम से भी जानते हैं, सोशल रिफॉर्मर और पॉलिटिशियन रहे ये। इन्होंने कई सारी फील्ड में काम किया, जैसे एजुकेशन की फील्ड में, हेल्थ की, रूरल सेल्फ रिलायंस की, और इन्होंने चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय को भी सेटअप किया था मध्य प्रदेश के अंदर, है ना, जिसको कंट्री का पहला ऐसा रूरल यूनिवर्सिटी भी माना जाता है। ये लोकमान्य तिलक जी के से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, इनके थॉट्स से नेशनलिज्म के ऊपर काफ़ी इंस्पायर्ड थे, और 2019 में इनको भारत रत्न का अवार्ड दिया गया पोस्ट थॉमसली, मतलब मरणोपरांत। तो कुछ वर्ड्स अगर बहुत टफ रहे तो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हुई हो तो उसके लिए माफ़ी। कोशिश मैंने पूरी करी कि मैं उनको बोल दूँ, इतने ज़्यादा टफ होते हैं कि इश्यूज़ क्रिएट हो ही जाते हैं। खैर, ख़त्म हो गया ये पार्ट, झेल लीजिएगा। <laughs> अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाकी इसे फेसबुक पे भी देख सकते हैं, लाइक करें sirf ias का पेज, और सारे लिंक हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और ज्वाइन बटन को प्रेस करके मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much for discussion, have a wonderful day, take care.